ओम स्री गनेशाय नमा दोस्तों ओम गनपती समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं 8 सितंबर बुद्वार आज के सिंग रासी फल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान देना होगा और साथ ही इनका बिजनेस और मिवसाय कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव डाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्मून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे दोस्तो वीडियो आगे सुरू करने से पहले मेरे आप लोग उसे रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नहीं तो इस चैनल को सब्क्राइब करें और साथ में नोटिफीशन की मेल को भी दमाए जिससे आप तक समय समय पर नहीं नहीं महत्मून वीडियो पहुंच सके तो चलिए दोस्तो बात कर लेतें कैसा रहेगा आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पोजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आपका दिन बहतर रहेगा कार्य चितर में आपको अच्छी खासी सफलता मिलेगी जिया दोस्तो अपनी उर्जा से आप बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं आपका confidence बड़ा हुआ रहेगा सीनियर्स आपके काम से खुश रहेंगे जिया दोस्तो आप कुछ नया काम करने की सोच सकते हैं जो आगे आपको धनलाब के अफसर देगा रुका हुआ फसा हुआ पैसा मिलने की संभावना है जिया दोस्तो अगर आप कोशिस करें तो आपको सोचें में कुछ जरूरी काम समय पर पूरे होंगे आपको इप फैसला लें काफी सोच समझ करी लें बोविश्य को और बहतर बनाने के लिए आज जरूरी कदम उठाएंगे आपकी सभी योजनाए समय से पूरी होगी जिया दोस्तो आर्तिक इस्तिती मजबूत होगी लेकिन महनत करनी पड़ेगी आपका पूरा दिहान अपने केरियर को आगे बढ़ाने पर ही रहेगा और आपको किसी जरूरत मंद की मदद करके काफी उसी महसूस होगी आपको अपने सभी कारियों में सफलता मिलेगी अगर कोई लाब का उसर मिले तो उसे अपने हाथों से नजाने दे और साथ ही बिजनेस और निजी जीवन में अपने विरोधियों से सावधान रहें आपको नए लोगों से थोड़ा संबल कर रहना होगा जिए दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपकी नेगिटिव बातों के बारे में दोस्तो आज यात्रा से कष्ट हो सकता है वहान और मसीनरी से सालदन रहें आप जो भी कारी करें सोच समध्यकर करें हो से के तो किसी वरिष्ट की सलावश से लें बोले से पहले थोड़ा सोच लें कई ये बात सामने वाले को बुरी ना लगे आज जीवन साती से कोई अनबन हो सकती है किसी यात्रा को लेकर जिया दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपके विर्षाय और केरियर के बारे में आपका आर्तिक पक्ष्क पहली किया पकिछा और मजुगूत होगा जीवन दोस्तों व्यापारी वर्प को अचानक से कोई बड़ा धनलाब हो सकता है आपका पूरा दिहान केरियर को आगे बढ़ाने में ही रहेगा कारिया चितर में आपको अच्छी खासी सफलता मिल सकती है बविष्या को बहतर बनाने के लिए आप नई कदम उठाएंगे अब बात कर लेते हैं आपके घर परिवार के बारे में आपके परिवार में खुशो का महूल मना रहेगा आप परिवार बालों के साथ कहीं घूमने फिरने का भी पिलान मना सकते हैं पारिवार के रिष्टों में इससे मजबूत ही आएगी माता पिता का आशिरवाद प्राप्त होगा भाई बैनों में आपसी इसने और प्यार बढ़ा रहेगा घर परिवार में खुश्यों का महल रहेगा आपको अपने व्रोधियों से थोड़ा बचकर रहना होगा दोस्तों आपकी लव लाइप कैसी रहेगी जीवन साती के साथ आप अपने रिष्टों को लेकर ज्यादा भावोग हो सकते हैं विवाईत जातकों के लिए दिन अच्छा रहेगा आप जीवन साती के साथ कई गूमने फिरने का प्लान भी बना सकते हैं जीवन साती को लाब का अफसर प्राप्त होगा आपकी किसी से मुलाकात आद दोस्ती में बदल सकती है दामपत जीवन काफी प्रेंपूर बना रहेगा जी आतो आपका स्वास्त कैसा रहेगा स्वास्थ संबंधी समस्थाओं से दूर हैने के लिए आप रुजाना वियायाम करें जिसे पेर और हाथों में सूजन और दर्ज़ की समस्य से बचा जा सकें ये समझ से मोसम परिवर्दन से उत्मन हो सकती है आपके लिए बहतर होगा नियमित योग करें, वियायाम करें, प्रनायाम करें और पूर्ण रूम से स्वस्त्रें दोस्तो आज आप ये उपाई अवश्य करें भगवान स्री गणेश को हरी दूरवार पित करें और मिश्ठान का भोग लगाएं, और 108 बार इस मंत्र का जवाब करें, ओम गंगन पते नमा, ओम गंगन पते नमा इस पिरकार उपाय करने से आपकी मनो कामना इससे गृपूर्ण हो जाएंगी दोस्तो आपको बगवान स्री गणेश का सिर्वात प्राप्तू, कमेंट में जे गणेश अवश्य लिखें, धन्यवाद दोस्तो आपका दिन सुब और मंगल में हो